EarthStahl and Alloys Limited SME IPO की काफ़ी डिमांड चल रही है मार्केट में। कल इसको अप्लाई करने की लास्ट डेट है, तो आज की वीडियो में डिटेल में समझते हैं कंपनी का बिजनेस क्या है, IPO टाइम टेबल क्या है, क्या GMP चल रहा है। इसलिए वीडियो को एंड तक कंप्लीट देखिए और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर दीजिए। ये कंपनी 2009 में इनकॉर्पोरेट हुई थी। कंपनी का main business cast iron lumps and ductile iron pipe fitting का है। डक्टाइल आयरन पाइप फिटिंग में कंपनी इस तरह के प्रोडक्ट्स बनाती है। कुछ अदर प्रोडक्ट्स भी कंपनी बनाती है like grate bars, crusher hammers etcetera etcetera. अब इसमें ज़्यादा डीप में नहीं जाएंगे क्योंकि हमें बस एक ऊपर से ओवरव्यू करना होता है कंपनी का। इसकी मैन्युफैक्चरिंग यूनिट्स रायपुर छत्तीसगढ़ के पास एक विलेज में है। कंपनी के फाइनेंशियल को भी देख लेते हैं। फाइनेंशियल में एक चीज़ सभी IPO लाने वाली कंपनी में देखने को मिल जाती है कि जैसे ही IPO आने वाला होता है उस पीरियड में कंपनी के फाइनेंशियल में चमत्कार हो जाता है, उसके रेवेन्यू एंड प्रॉफिट में काफ़ी अच्छा जंप देखने को मिल जाता है। उससे पहले कोई खास डिफरेंस नहीं होता। आप देख सकते हैं फाइनेंशियल ईयर 20 में कंपनी लॉस में चल रही थी, देन फाइनेंशियल ईयर 21 में 267 लैक्स का प्रॉफिट हो गया एंड उसके बाद सीधा 745 लैक्स का प्रॉफिट बना दिया एंड इस ईयर 6 मंथ में ही 580 लाख प्रॉफिट कर लिया है। इसके अकॉर्डिंग तो फाइनेंशियल ईयर के एंड तक कंपनी 1000 लाख के ऊपर ही प्रॉफिट बना लेगी। अब इतना तेजी से ग्रो पता नहीं कैसे हो जाता है, बट चलो कोई ना, हमें तो फिगर को ही देखना है। पता नहीं कंपनी को कौन सा ऐसा फार्मूला मिल जाता है जिससे ये फिगर डबल ट्रिपल हो रहे हैं, ये तो अब कंपनी जाने। इसलिए sme ipo में बस लिस्टिंग गेन के लिए अप्लाई करते हैं, लॉन्ग टर्म के लिए लेकर नहीं रखना। बहुत सारे sme ipo में कुछ दिन बाद लोअर पे लोअर सर्किट लगते चले जाते हैं। इशू लाने के ऑब्जेक्टिव देखते हैं। इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई की वोल्टेज में चेंज करने के लिए, वर्किंग कैपिटल रिक्वायरमेंट को पूरा करने के लिए, general corporate purpose and meet issue expenses. ये sme IPO already open हो चुका है 27 जैन को, क्लोज होगा 31 जैन को, अलॉटमेंट डिसाइड होगी 3 फैब को। जिनको अलॉटमेंट नहीं मिलता है उनका फंड अनब्लॉक हो जाएगा 6 फैब को, शेयर Demat account में 7 फैब को आ जाएंगे, देन लिस्टिंग 8 फैब को हो जाएगी। इसमें 30% कोटा क्यूआईबी के लिए रखा गया है, 35% एचएनआई के लिए रखा गया है एंड रिटेलर्स को 35% कोटा दिया गया है। इसके मार्केट मेकर हेम सिक्योरिटी है, जिसके पिछले काफ़ी सारे sme ipo अच्छे प्रीमियम पे लिस्ट हुए थे एंड बहुत अच्छा प्रॉफिट देकर गए थे। sme ipo के मार्केट मेकर में हेम सिक्योरिटी का नाम ही काफ़ी हो जाता है भरोसे के लिए। इनके नाम से ही डिमांड बढ़ जाती है IPO की। GMP भी अपने आप काफ़ी अच्छा बढ़ जाता है। रिटेलर्स के लिए एक लोट का प्राइस 1,20,000 है और इसमें 3,000 शेयर मिल जाएंगे। रिटेलर को एक ही लोट में अप्लाई करना है क्योंकि इससे ऊपर अप्लाई करते ही आप एचएनआई कैटेगरी में चले जाएंगे।
S M E I P O apply करने के लिए सबसे बेस्ट ट्रेडिंग प्लेटफॉर्म Zerodha का रहता है। उसमें कैसे अप्लाई करते हैं वो मैंने Zerodha Kite Tutorial वाली वीडियो में अच्छे से एक्सप्लेन किया हुआ है। एंड इसके लिए ज़ीरोधा में ट्रेडिंग अकाउंट होना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बिना ट्रेडिंग अकाउंट के आप IPO में अप्लाई नहीं कर सकते। ज़ीरोधा में अकाउंट ओपनिंग प्रोसेस का वीडियो ऑलरेडी बना हुआ है। इन दोनों वीडियो को ऊपर आई बटन में मेंशन कर दूंगा और साथ में ही उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी डाल दूंगा। इस IPO का सब्सक्रिप्शन स्टेटस भी काफ़ी सही चल रहा है। SME IPO में सब्सक्रिप्शन काफ़ी ज़्यादा हो जाता है क्योंकि टोटल IPO साइज काफ़ी स्मॉल रहता है, इसलिए आप देख सकते हैं ये IPO अभी तक 22 टाइम सब्सक्राइब हो चुका है। लास्ट दिन में तो ये फिगर बहुत तेज़ी से इंक्रीज हो जाते हैं। इसमें अडानी एफपीओ का भी पैसा लगेगा क्योंकि अडानी एफपीओ की डिमांड बहुत ज़्यादा कम हो गई है। अगर आपको इसका कारण नहीं पता तो वो वीडियो भी आप मेरे चैनल पे जाकर देख सकते हैं। इस sme ipo का सब्सक्रिप्शन काफ़ी अच्छा जाएगा। अगर कुछ बहुत ज़्यादा ही मार्केट में डाउनफॉल आ गया तो थोड़ा सा रिस्क भी बन जाता है 5% के आसपास का। ऐसा होने के चांसेस बहुत ज़्यादा कम है क्योंकि इसके साथ हेम सिक्योरिटी का नाम इंक्लूड है। तो इस SME IPO में अप्लाई किया जा सकता है। काफ़ी हद तक ये SME IPO safe दिख रहा है। अभी एट प्रेजेंट में इसका GMP 40,000 के आसपास चल रहा है। इसका मतलब 30 से 40% प्रॉफिट की एक्सपेक्टेशन चल रही है इस IPO में। बट ध्यान रखना, SME IPO को ओपन होते ही 10 बजे सेल करना होता है, होल्ड तो बिल्कुल नहीं करना होता क्योंकि बाद में कुछ भी हो सकता है। इस SME IPO के रिगार्डिंग सारी बातें मैंने कवर कर दी है। वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।